वंदी मातरम मंच पर उपस्तित हमारे सभी समाजवादी साथी यहाँ पर उपस्तित सभी समाजवादी साथी पत्कारवंदू आज 15 अगस्त है मैं आप सब को सुदंता दिबस की बहुत-बहुत बधाई और शुबकामनाय देता हूँ मैं आज के आपके माद्यम से पूरे प्रदेश और देश के सभी देशवासियों को भी आज सुदंता दिबस की बहुत-बहुत शुबकामनाय और बधाई देता हूँ जहां पूरा देश आज 15 अगस्त मना रहा है सुदंता दिबस की खुशिया मनाई जा रही है वहीं आज का दिन हमें ये भी मौका देता है कि तमाम जिन लोगों की कुरवानी की वज़े से आज हम 15 अगस्त मनार उनको याद करें सरफ प्रतर हम राश्पता महत्मा गांदी को हम नहीं भुला सकते लगातार उनके आंदोलन और लगातार लोगों के बीच में रह करके उन्हें पूरे देश को जगाने का काम किया वहीं नजाने कितने लोग शहीद हो गए अपने कुरवानी देदी जान की नजाने कितने लोगों को जेल में रह करके आजादी की लड़ाई लड़नी पड़ी उन तमाम लोगों को आज हम पंदर अगस के दिन याद करते हैं जिसकी वज़े से हमें और आपको आजादी मिली है जहां सुदंदा दिवस मना रहे हैं वही हमारी और आपकी जिम्मिदारी ये भी बनती है कि जिन सपनों को लेकर कि आजादी मिली है उन सपनों को हम पूरा कैसे करें सुतंजा सिनानियों ने और आजादी के समझ जो संकल्ब लिये गए थे वो संकल्ब कितने पूरे हुए हैं लोगों ने अपनी जान की परवा नहीं की जो सदियों से लोग इस देश को गुलाम बनाये थे उन्हें आखिरकार भाग नहीं पड़ा था वहीं आज का दिन हमें ये भी मौका देता है कि हम दुनिया में जहां खड़े हैं हम उन देशों से तुल्ला करें आखिरकार चालिस पेटाइस साथ सत्तर सालों में लोग कितना आगे चले गए दुनिया के दूसरे देश कहां पहुँच गए हम उन देशों के मुकाबले पर कहां खड़े हैं मुझे खुशी इस बात की कि आज लाल किले पर खड़े हो करके पिधाया मन्थी जी ने दुबारा संकल लिया है कि वो समाजिक नयाए को दिलाने का काम करेंगे समाजिक नयाए की लड़ाई को और आगे बढ़ाने का काम करेंगे अगर लाल किले से बात कही गई हो समाजिक नयाए की तो शायद पूरे देश के लोग इस बात का भरोसा करेंगे कि उन्हें भी समाजिक नाय मिल जाएगा लेकिन केवल कह देने से साइश समाजिक नाय नहीं मिलेगा अभी तो हमारे लोगों की गिंती नहीं हो पाई है हम आखिर का कितने लोग हैं बीच में कितने लोग रह रहे हैं जब तक हम गिने न जाएं आवादी का पता नहो तब तक शायद समाजिक नाय हम लोगों को नहीं मिल सकता है और वहीं जो बात मैं कहना हैं कि दुनिया के दूसरे देशों से जम तुल्ला खरें तो हम कहां खड़े हैं सिक्षा के छित में हम कहां खड़े हैं हम अपने गरीबों को इलाज कितना दिला पाये हैं चिकिस्ता अस्वास के छित में हम कहां खड़े हैं नौकरी और रोजगार के छित में हम कहां हैं जहां साइंस और टेक्नोजी की बात हो रही है ग्राम सबा तक आप्टिकल फाइवर पहुंच जाए वही हमें सोचना पड़ेगा कि हमारे गरीब हमारे गाउं में रहने वाले लोग कितना उन चीजों को समझते हैं जहां दुनिया टेक्नोजी में साइंस में नजाने कहां पहुंच गई ऐसा नहीं कि हमारे अधारण नहीं है अधारण हैं लेकि जिस तरीके से सब को लाब मिल जाना चाहिए था वो शायद हमें अभी नहीं मिल पाया दुनिया जो ताकतवर देश हैं अमरीका है या आस पास जो देश हमारे हैं हम तुल्ला में कहां खड़े हैं आवादी में जरूर हम जादा हैं लेकिन अभी जो हमें किसानों को मिल जाना चाहिए तब ही नहीं मिल पाया है जो खुशाली तरक्य किसानों के बीच आजाने चाहिए वो नहीं आ पाई है ये कई बार कहा जाता है कि दुनिया में हमारा सम्मान बढ़ा है हमारे पासपोर्ट का सम्मान पढ़ा है लेकिन शाहिद आपके लोगों में बीच में कोई बास जानता जरूर होगा कि हमारे पासपोर्ट चलने वाले लोग अगर हवाई जाज में उनका बच्चा रो जाएगा तो हवाई जाज से उतारा जाता है ये हमारा कितना सम्मान बढ़ाई है आप सोचना होगा इस बात का हवाई जहाज में अगर बच्छा रोने लगे भारत का सो उते उतार दिया जाता है तो सोचो हमारा सम्मान कितना बढ़ा है आप्टिकल फाइवर का लाब नहीं मिला है लेकिन आप्टिकल फाइवर का जूट बोलने में लाब जरूर मिला है किसान कैसे खुशाल हो उसके लिए हमें सोचना होगा पैदावार के वारे में कहा गया MSP देश में लागू है लेकि MSP मिलेगी कैसे ये सबसे बड़ा सबाल है MSP जब तक नहीं मिलेगी तब तक हमारा किसान नहीं खुशाल हो सकता जहां हमारा तरक्की की बात करें खुशाली की बात करें वहीं क्या आखिर कार हमारे देश के लोगों को मिला है और जो हम दुनिया के दूशे देशों से तुल्ला करते हैं तो शाहिद हमारा देश वहां जहां खड़ा है वहां से बहुत आगे जा सकता था लेकिन गलत नीतियों के कारण शाहिए हम नहीं पहुँच पाए हैं अब तो आवादी में भी बहुत बड़ा देश हो गया है और इतना योवा किसी देश में नी यह जितना योवा आवादी का हमारे देश में है इसलिए हमारी यह आपकी जमिलारी बढ़ जाती है वहीं अगर समाजी नयकर सपना देखा जाए तो हम कभी डाक्टर भीम्रा मेडर गजी को नहीं भूल सकते हैं जो नों ने सपना दिखाया और उसी सपने के साथ जा डाक्टर रामन लोहिया चल दिये उस सपने को नहीं भूल सकते हैं वहीं आज हम संकल बलें कि जहां देश आगे बढ़े वहीं हमारा भरोसा भी बढ़े एक दूसरे के प्रत्प भरोसा नहीं बढ़ेगा अगर तो हमारा देश खुशाली के रास्ते पर नहीं जा सकता हम जब तक अपने देश के लोगों को सिच्छित नहीं कर देंगे तब तक शाइद हमारा देश दुनिया के दूसरे देशों का मुकाबला नहीं कर सकता है हम अंतरिक्ष में चले जाएं एक दो लोग हमारे अंतरिक्ष घूमाए साइद उससे देश हमादा खुशाल नहीं होगा और अगर यही बात हो तो दुनिया में जब हमारे देश को यह का जाता है कि आध्याद में सबसे आगे कोई देश है तो हमारा देश है हमें गर्व होता है अपनी संस्किती पर हमें गर्व होता है अपने तमाम पुराने लोगों पर वहीं जब ये कहा जाए कि वासुदे जो हमारी धर्ती एक परिवार है वही हमारे लोग जाएं और दूसरे देश में कहें जाकर कि हमारे आपके जीन से एक हैं लेकिन वही हम यहां पर अपनी धर्ती पर भेदवाब करें तो शायद हमारा देश खुशाल नहीं हो सकता और फिर आज हमारे यहां कोई बात शुरू ही हो अगर वही बात अमरीका में शुरू हो जाएगी तो सोचो हमारे भारत के कितने लोग यहां पर बापस आजाएंगे हो सकता है कब अमीर का भी तेकर ले कोई नहीं सोचता था कि चीजें बदली जाती हैं कभी कभी बदल जाती है वहां पर भी फैसला हुआ कुछ लोग बाहर चले गए लेकिन सोचो अगर वहां भी कोई ऐसा फैसला हो गया तो हमारे भारत के लोग कितने बापस आएंगे तो इसलिए या तो यह मत कहिए कि धर्ती एक परिवार है हमारे आपके जीन से इक मिलते हैं तो हम लोगों को कहीं न कहीं उन बातों को भी सोचना पड़ेगा जहा हम आजादी की खुशी बना रहें पंद्रे अगस की वहीं हम संकल पिलें कि हमारा किसान और गरीब कैसे खुशाल हो हमारे देश के अंदर जाती धर्म कैसे खतम हो हमारे बीच में कैसे भाईचारा बढ़े और मैं समस्ता हूँ जो समाजवादियों ने रास्ता दिखाया है वही असली रास्ता है जो डाक्टर भीमरामिलकर जी ने रास्ता दिखाया जो रास्ता है डाक्टर रामरार रुया जी ने दिखाया शायद उसी रास्ते पे चल करके हम न केबल लोगों के बीश खुशारी ला सकते हैं बलकि देश तरक्की के रास्ते पे भी लेकर जा सकते हैं इनी सब्दों के साथ एक बार फिर मैं आप सबको पंद्रेगस की बहुत बहुत शुपकाना देता हूँ बदाई देता हूँ जहां हम समाजवादियों को दे रहे हैं वहीं पूरे देश के लोगों को बहुत बहुत आज के दिन की शुपकाना है और जिम्मित भरोसे के साथ के हमारा देश भी दुनिया के दूसरे देशों के साथ बराबर ख़ड़ा दिखाई देगा बहुत बहुत धन्यवाद बहुत आपका अबहुत